जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोगों का स्वागत है defence update के और एक फ्रेश एपिसोड में। तो दोस्तों, आज का वीडियो का सबसे पहला अपडेट डीआरडीओ की तरफ से डेवलप किए जाने वाले व्हील्ड और ट्रैक वेरिएंट के Advanced Armoured Platform. दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक defence research and development organisation के तरफ से 24 टन क्लास के vehicle weights 8x8 chassis पे व्हील्ड और ट्रैक वेरिएंट के दोनों तरीके का ही Advanced Armoured Platform को डेवलप करने के प्लान के तहत आगे बढ़ा जा रहा है। और रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि इसके लिए defence research and development organisation Indian Indian industrial partner का तलाश कर रहा है ताकि इसके डेवलपमेंट और प्रोटोटाइप के मैन्युफैक्चरिंग हो सके। इसे लेके जो डेटा अब तक पब्लिक हुआ है उसके मुताबिक इसके जो व्हील्ड वर्जन है उसमें थर्मल और ऑप्टिकल साइट को लगाया जाएगा ताकि क्रू इसे कंट्रोल कर सके और इसमें फायर कंट्रोल सिस्टम भी होगा। ये एम्फीबियस भी होगा और इसमें क्रूलेस 30 मिलीमीटर के कैनन वाला टॉरेट भी होगा। दोस्तों, इसके ऊपर काम असल में vehicle research and development establishment की तरफ से किया जाएगा और ये संपूर्ण रूप से एक नया प्रोजेक्ट है जो इंडियन आर्मी के कई तरीके के आवश्यकताओं को देखते हुए आगे बढ़ाया जा रहा है और संभावित ये futuristic infantry combat vehicle project के लिए हो। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट जर्मनी की तरफ से भारत के सामने रखा गया एफआईसीवी का ऑफर। तो दोस्तों, एफआईसीवी प्रोजेक्ट के अंतर्गत इंडियन आर्मी करीबन 1750 फ्यूचरिस्टिक इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकलों को परचेस करना चाहता है और रिपोर्ट के मुताबिक अब बताया जा रहा है कि German based company Rheinmetall land system के द्वारा बनाया हुआ अपने ल्यूनेक्स इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल के ऑफर भारत के सामने रखने के लिए तैयारी किया जा रहा है और वो भी संपूर्ण रूप से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ। दोस्तों, ये जो ल्यूनेक्स इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल है ये संपूर्ण रूप से एक नया व्हीकल है जिसे रायनमेटल की तरफ से हाल ही में ही डिजाइन और डेवलप किया गया है। दोस्तों, इस व्हीकल में कई तरीके के हथियार लग सकता है जिनमें 7.62 मिलीमीटर के मशीन गन, 12.7 मिलीमीटर के हैवी मशीन गन, 40 मिलीमीटर के ग्रेनेड लॉन्चर, इवन 30 मिलीमीटर के कैनन तक शामिल है। दोस्तों, इन व्हीकलों को रायनमेटल की तरफ से असल में जर्मनी के जो पुराने हो चुके प्यूमा इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल है उसे रिप्लेस करने के लिए ही बनाया जा रहा है। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट प्राइवेट फर्म की तरफ से सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों के Fly by Wire को अपग्रेड करना। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि बैंगलोर स्थित Com Avia system technology private limited Hindustan aeronautics limited के साथ मिलकर सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले Fly by Wire सिस्टमों के रीडिजाइन और डेवलपमेंट के साथ साथ अपग्रेडेशन के ऊपर काम करेगा, जो कि एक तरीके के डाटा एक्विजिशन सिस्टम है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि fly by wire system modern fighter एयरक्राफ्टों के सबसे प्रमुख इक्विपमेंट होता है, जो कि एयरक्राफ्टों को काफी हद तक कंट्रोल करने में भी मदद करता है। जबकि सुखोई 30 MKI एयरक्राफ्टों में Fly by Wire सिस्टमों के अपग्रेडेशन असल में सुपर सुखोई प्रोजेक्ट के अंतर्गत ही होगा, जिसका शुरुआत साल साल 2024 में हो, लेकिन संपूर्ण रूप से लार्ज स्केल में एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेशन शायद साल 2027 में ही शुरू हो। वीडियो का next update light combat aircraft के नेवल वर्जन के INS Vikrant के ऊपर लैंडिंग। तो दोस्तों, इंडियन नेवी के लिए इंडिजिनियसली बनाया गया एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर भारत की तरफ से ही इंडिजिनियसली बनाया गया एयरक्राफ्ट ने जो लैंड किया है ये अब भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट बना हुआ है। अब दोस्तों, कुछ हफ्ते पहले ही खबर आया था कि INS Vikrant के ऊपर MiG-29K एयरक्राफ्टों के द्वारा टैक्सी ट्रायल को अंजाम दिया जा रहा है। पर दोस्तों उस दरमियान ये भी कंफर्म हुआ था कि मिग 21 एयरक्राफ्ट ने ना ही INS Vikrant के ऊपर लैंड किया था और ना ही यहाँ से टेक ऑफ किया, बल्कि इन एयरक्राफ्टों को क्रेन के सहारे कैरियर के ऊपर उतारा गया। वहीं पे दोस्तों तब एयरक्राफ्ट कैरियर असल में डॉकयार्ड में था और दोस्तों तब ये भी खबर आया था कि एविएशन ट्रायल के लिए एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर लगने वाले कुछ महत्वपूर्ण इक्विपमेंटों को फिलहाल लगाया जा रहा है। दोस्तों एयरक्राफ्ट कैरियर के एविएशन ट्रायल के लिए एलसीए नेवी और MiG-29K सीरीज के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाएगा। और वहीं पे आपके जानकारी के लिए बता दूं कि एलसीए नेवी के बेस पे ही twin engine deck base fighter एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट हो रहा है। दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट अपडेट इंडिया के एयरक्राफ्ट कैरियर के इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी में महत्वपूर्ण भूमिका। तो दोस्तों एक तरफ जहां पे INS Vikrant के ऊपर एविएशन ट्रायल को अंजाम देने के साथ साथ इसे डिप्लॉयमेंट के लिए धीरे धीरे तैयार किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ INS Vikramaditya जो कि सोवियत एयरक्राफ्ट कैरियर है और इंडियन नेवी के द्वारा Russia से खरीदा गया था, उसे भी पहला मेजर refit के बाद समुद्र के पानी में उतारने के लिए तैयार किया जा रहा है। और दोस्तों इन दोनों एयरक्राफ्ट कैरियरों के साथ दो महत्वपूर्ण कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के साथ इंडियन नेवी अब इस रीजन में ऑपरेट करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक ये दोनों कैरियर स्ट्राइक ग्रुप का इस्तेमाल इंडिया इंडो पैसिफिक रीजन में करेगा। और दोस्तों इंडो पैसिफिक रीजन में जिस तरीके से कई सारे देशों के भूमिकाएं बढ़ते जा रहा है और चाइना जिस तरीके से इस रीजन में अपने कदम को मजबूत कर रहा है, उसे देखते हुए इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी के लिए भारत के ये एयरक्राफ्ट कैरियर की भूमिका भी बढ़ते जा रहा है। हालांकि अगर देखा जाए तो इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी का केंद्र बिंदु भारत ही है। भारत के ऊपर ही आशा लगा के बैठा हुआ है कि भारत ही चाइना को इंडो पैसिफिक में एग्रेशन से रोकेगा और चाइना को काउंटर करेगा। दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट अपडेट आर्मी के तरफ से नाग कैरियर नया एंटी टैंक ट्रैक्ड आर्मर्ड व्हीकलों के अनवेल। दोस्तों 26 जनवरी के दिन मिलिट्री परेड के दरमियान इंडियन आर्मी के द्वारा नाग एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के लिए बनाया हुआ नीमस मतलब नया एंटी टैंक आर्मर्ड व्हीकलों के शोकेस किया गया। बेसिकली दोस्तों ये ट्रैक्ड आर्मर्ड व्हीकल है जो BMP-2 के चेसिस के बेस पे बनाया गया है और इसमें छह ready to fire anti tank guided missile है। दोस्तों नाग असल में थर्ड जनरेशन के एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जो फायर एंड फॉरवर्ड कैपेबिलिटी के साथ भी है और टॉप अटैक कैपेबिलिटी के साथ भी है। मतलब इन मिसाइलों को एक बार अगर दुश्मन के टैंक के तरफ दागा जाता है तो दुश्मन के टैंकों का इन मिसाइलों के वार से बच पाना लगभग नामुमकिन है। नाग मिसाइलों के बेस पे भारत के द्वारा कई तरीके के अन्य मिसाइलों को भी बनाया गया है, जिनमें ध्रुवास्त्र मतलब हेलीकॉप्टर लॉन्च नाग मिसाइल से शुरू करके इसके अपग्रेडेड वर्जन स्टंट और मैन पोर्टेबल वर्जन तक शामिल है। दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट अपडेट एलसीए नेवी के बाद एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant के ऊपर MiG-29 के। तो दोस्तों मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि इंडियन नेवी के पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant के ऊपर एविएशन ट्रायल के लिए MiG-29 और एलसीए नेवी दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। और हाल ही में एलसीए नेवी एयरक्राफ्ट के विक्रांत एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर सक्सेसफुल लैंड और सक्सेसफुल टेक ऑफ के बाद अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि MiG-29K aircraft के द्वारा भी INS Vikrant के ऊपर सक्सेसफुल लैंड करते हुए अपने डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया गया। बेसिकली दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है इसे MiG-29K एयरक्राफ्टों के साथ ही सबसे पहले ऑपरेशनल किया जाएगा। हालांकि इसके बाद इस एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर नेवी के द्वारा खरीदे जाने वाले carrier based multi role fighter एयरक्राफ्टों का भी डिप्लॉयमेंट होगा और संभावित इस टेंडर के अंतर्गत राफेल एम जैसे एयरक्राफ्टों को ही परचेस किया जाए। INS Vikrant असल में स्की जंप से लैस और अरेस्टिंग वेयर से लैस एक ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसे भारत के द्वारा इंडिजिनियसली बनाया गया है और दोस्तों ये भारत के द्वारा बनाया हुआ सबसे बड़े जहाज के साथ साथ पहला एयरक्राफ्ट कैरियर भी है। वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, इंडिया और फ्रांस के बीच में न्यूक्लियर एनर्जी और ट्रेड को लेकर जो कोऑपरेशन है उसकी रिव्यू। तो दोस्तों हाल ही में इंडिया और फ्रांस के बीच में जो न्यूक्लियर एनर्जी ट्रेड और पीपल टू पीपल एक्सचेंज को लेकर कई सालों के कोऑपरेशन है उसके एक महत्वपूर्ण कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू को अंजाम दिया गया। अब दोस्तों ये जो कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू है इसे तब अंजाम दिया गया जब भारत के फॉरेन सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा और फ्रांस के फॉरेन मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी जनरल एनी मैरी के बीच में पेरिस में एक मुलाकात हुआ। बेसिकली दोस्तों अगर देखा जाए तो बीते कुछ सालों में भारत और फ्रांस के बीच के जो कोऑपरेशन है वो काफी मजबूत हुआ है और कई सारे सेक्टरों में इस कोऑपरेशन को मजबूत किया गया है। वहीं पे न्यूक्लियर एनर्जी के सेक्टर को अगर देखा जाए तो इस सेक्टर में भारत के जो प्रमुख पार्टनर है उनमें फ्रांस, रशिया, अमेरिका जैसे देशों का नाम आता है और फिलहाल देखा जाए तो फ्रांस ही इस सेक्टर में भारत का सबसे बड़ा पार्टनर है। दोस्तों वीडियो का नेक्स्ट अपडेट, आर्मेनिया के स्वाति राडारों के जानकारी लीक होने को लेकर खतरा। दोस्तों हाल ही में आर्मेनिया के तरफ से अपने आर्मी के कैप्टन को अरेस्ट किया गया और उस कैप्टन के ऊपर ये इल्जाम लगा कि उनके द्वारा विदेशी संस्थाओं को भारत से खरीदा हुआ स्वाति राडार के डेटा को लीक किया गया है। मतलब एक तरीके से विदेशी संस्था के लिए काम करते हुए भारत के राडार सिस्टमों की जानकारी अन्य देश के खुफिया एजेंसी को दिया गया। पर दोस्तों अब जानकारी दिया जा रहा है कि जो डेटा फिलहाल उनके तरफ से लीक किया गया है उससे स्वाति राडारों के ऊपर उतना खतरा नहीं है या फिर इसे लेके उतना डरने का बात नहीं है। दोस्तों बेसिकली ये जानकारी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जो कि स्वाति राडारों का निर्माण करता है उसके कॉन्फ्रेंस में दिया गया। दोस्तों वीडियो का सबसे आखिरी अपडेट क्यू आर सैम के सभी ट्रायल समाप्त होना। तो दोस्तों भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर भानु प्रकाश श्रीवास्तव की तरफ से हाल ही में जानकारी दिया गया है कि quick reaction surface to air missile मतलब क्यू आर सैम के सभी यूजर ट्रायल को समाप्त कर लिया गया है और ये सभी ट्रायल सक्सेस था। दोस्तों क्यू आर सैम असल में एक शॉर्ट रेंज की सरफेस टू एयर मिसाइल है जिसका development defence research and development organisation की तरफ से किया गया है और ट्रायल समाप्त होने के बाद भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड फिलहाल एक्सपेक्ट कर रहा है कि इसी फिस्कल ईयर में इन मिसाइलों का एक बहुत बड़ा ऑर्डर आए। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो इन मिसाइलों के जो डेवलपमेंट ट्रायल था ये काफी पहले समाप्त हो चुका था और यूजर ट्रायल के भी एक बहुत बड़ा हिस्से को समाप्त किया जा चुका था, लेकिन आर्म फोर्सेस की तरफ से इसके और भी यूजर ट्रायलों को अंजाम दिया गया ताकि मिसाइलों के ऑर्डर से पहले मिसाइलों के सभी खूबियां और खामियों को जांचा जा सके। हालांकि सक्सेसफुल ट्रायल का मतलब ये है कि इसमें किसी भी तरीके का कोई खामियां नहीं आया है, बल्कि आर्मी सभी कंडीशन में इन मिसाइलों को टेस्ट करके जांच चुका है और देख चुका है कि किस तरीके से इसे एक्सट्रीम कंडीशन तक ले जाके इस्तेमाल किया जा सके। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।